प्लिपकार्ट को प्रेजेंट्स विमिन फाइटर पाइलेंट्स को पावरड बाइ किलोसकर अन एर्टेल भारती वायू सेना के ओफिसर्स सर्फ वो लीडर्स ही नहीं हैं जो एक अनोखी विरासत ले हुए हैं वो ऐसे युद्धा भी हैं जिनके कंधो पर देश की सुरक्षा की जिन्मिदारी है निर्देश मिलते ही हर ओफिसर फॉरण अपनी पूरी तैयारी करता है अपने विमान में बैठता है और जंग के मैदान की ओर जाता है जहां शोहरत और फक्र हमेशा के लिए उसके नाम के साथ जुड़ जाते हैं युद्ध में फाइटर जट उड़ाने के दौरान हाथ से किस संभावना कभी भी हो सकती है लेकिन दुश्मन के लाखे में विमान से कूदना जानलेवा साबित हो सकता है या आप पकड़े भी जा सकते हैं फोर्सेज में कॉम्बाट रोल चुनने का मतलब होता है कि आप मेंटिली इसके लिए तयार है फर्स्ट अक्शन टु दे कॉल मुझे इसी की ट्रेनिंग दी गई है ये मेरी ड्यूटी है और एक फाइटर पाइलिट बनकर मैं ठीक यही तो करना चाहती थी आप सौटी पर जाते हैं तो पहले सेंदाजा नहीं लगा सकते कि आपके सामने कौन सी मुश्किल आएगी आप सौटी पर इस सोच के साथ नहीं जाते पर आपके साथ कुछ होता है तो शायद हम इसके लिए ट्रेन हैं हम और भी ट्रेन होंगे और हम उन मुश्किलों का सामना कर सकेंगे अगर ऐसी नौबत आई तो ट्रेनिंग हमें फिजिकली के बज़ाए मैंटली जादा स्ट्रॉंग बना देती है ट्रेनिंग पैटर्न कुछ ऐसा है कि उससे सिर्फ उनकी फिजिकल कंडिशनिंग या इंडूरेंस ही इंप्रूव नहीं होती उसमें mental conditioning पर भी ध्यान दिया जाता है कि आप अपने किसी भी mission को पूरा करने के लिए आप कितनी कोशिश कर सकते हैं Academy में अपनी training के दौरान जिन्दा रहने के tactical पहलू और बच कर निकलने में कुशलता हासल करने के साथ ही ये तीनों महलाएं दुश्मन के लाके में हर तरह की मुश्किलों का सामना करने के लिए तैयार हैं सब को कुछ आज नकल तो होना है सब को यहां रहना तो किसी को नहीं है अगर जाएगी भी तो कुछ करके जाएगी यह जाहिए पर एत पर नगता है। यह एक रीलेकसेशन दे दो यह जारी है। उनको तियार किया हैं। यह तो तो जाट उड़े कर लर्रेना है। तो वहां तो गलती की कोई गुंझाइस तो नहीं होती, तो जब वो इतना तयार हो रही है और जब उसी में वो पीछे हड़ जाएगी तो फिर उसका होना तो बेकार है ना तो ये तो हमें गर्ब होगा कि हाँ उसने गई वो लड़ाई जीत के आई ट्रेनिंग ग्राउंड से जंग का मैदान एक युद्धा का सफर कभी खत नहीं होता युद्ध का ब्यूगल बचते ही एक फाइटर पालेट को बोग करने के लिए पूरी तरह तयार रहना होता है जिसकी उसे ट्रेनिंग दी गई होती है यानि लड़ना और देश की सुरक्षा करना हो ये एक बुरी सिच्वेशन है लेकिन एक फाइटर पालेट के तौर पर मुझे जंग में जाकर लड़ने में बहुत फक्र महसूस होगा फक्र तो सरहत पार बैठे दुश्वन को होनी चाहिए मुझे नहीं क्यूंकि मैं ट्रेनिंग की वज़े से बहुत कॉन्फिडेंट हूँ झाल झाल झाल